Hello and welcome. ये हमारी लेक्चर सीरीज़ है biology for SSC CGL। आज के इस लेसन में हम पढ़ेंगे Vitamins के बारे में और इस लेसन में हम पढ़ेंगे vitamin A, vitamin D, vitamin K and vitamin K के बारे में, राइट। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। आ, छोटा सा इंट्रोडक्शन एक मेरा मेरा नाम है अमन श्रीवास्तव। आ, मैंने बीटेक किया है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन स्ट्रीम से, आईईटी लखनऊ से। I have cleared SSC CGL 2016 pre plus mains दोनों ही मेरे क्लियर हो चुके हैं। आप मुझे Unacademy पे फॉलो कर सकते हैं और आप प्लीज़ रेट कीजिए, रिव्यू कीजिए और शेयर कीजिए इस लेसन को। देखिए क्या होते हैं Vitamins. ये ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं और वाइटल न्यूट्रिएंट्स होते हैं। Vitamins are organic compounds and vital nutrients. और आप इसको सिंपल भाषा में आप सिर्फ इतना समझ लीजिए, ये कुछ केमिकल कॉम्पोजिशंस होते हैं जो कि आपकी बॉडी को बहुत फ़ायदा पहुंचाते हैं और इनके अलग-अलग तरह के फंक्शंस हैं। हम इन सबको वन बाय वन पढ़ेंगे। देखिए, सबसे पहले तो किस साइंटिस्ट ने Vitamins की खोज करी थी और किसने इनको टर्म दिया था। कैसिमिर फंक साहब थे, इन्होंने 1911 में इन्होंने विटामिन टर्म इन्होंने दिया था। पहला डिस्कवर्ड विटामिन जो है वो है vitamin D one, B one. First discovered vitamin was vitamin B one, right. और बेरी बेरी, बेरी बेरी पहली डिजीज़ थी जो कि विटामिन बी वन की कमी से कौन सी डिजीज़ होती है, विटामिन बी वन। देखिए, सबसे पहले अगर डिस्कवर हुआ है विटामिन बी वन तो सबसे पहले अगर जब उसकी कमी हुई होगी तो पता भी चला होगा कि हाँ ये इस विटामिन की वजह से ये कमी है। तो विटामिन बी वन की वजह, कमी की वजह से कौन सी डिजीज़ होती है, berry berry. Clear. Vitamin C वो पहला विटामिन था जो कि फर्मेंटेशन प्रोसेस से बनाया गया था। फर्मेंटेशन प्रोसेस देखिए क्या होता है, फर्मेंटेशन प्रोसेस में बैक्टीरियल एक्शन होता है और बैक्टीरिया की हेल्प से हम अपना डिज़ायर्ड प्रोडक्ट का हमारा फॉर्मेशन होता है। जैसे कि विनेगर, आपका जिसको कहते हैं सिरका, सिरका हो गया, सिरके में भी वही चीज़ होती है, आपका फर्मेंटेशन प्रोसेस होता है। देन आप कह लो कि इडली, आपकी जो इडली बनती है उसमें भी फर्मेंटेशन प्रोसेस होता है। देन आपका कर्ड, दही, दही भी फर्मेंटेशन प्रोसेस से बनता है, ठीक है। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म, फैट सोल्यूबल और वाटर सोल्यूबल, ये आपको याद रखना है कि कौन से विटामिन फैट सोल्यूबल होते हैं, कौन से विटामिन वाटर सोल्यूबल होते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, फैट सोल्यूबल मतलब जो फैट्स में घुल जाएं, वाटर सोल्यूबल मतलब जो सिंपली वाटर में भी डिजॉल्व हो जाएं। क्लियर है। तो कौन कौन से हुए फैट सोल्यूबल? के ए डी ई, and water soluble B C. देखिए फैट सोल्यूबल विटामिन है तो आपको याद करने के लिए केड, आप केड याद रखिए, केड इज के ए डी ई, तो फैट सोल्यूबल हो गए। Water soluble B C, B C आपको याद रहेगा। तो केड की बात करें तो आपसे ये डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जाता है कौन-कौन से इसमें से, अ, विटामिन जो हैं वो फैट सोल्यूबल हैं, तो आपको ये ऑप्शंस दिए जाएंगे, आपको मार्क करना रहेगा। ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है ये। अब हम आते हैं इन एग्जाम, इन विटामिन्स के एक एक करके पढ़ते हैं। विटामिन ए, देखिए इसका साइंटिफिक नेम, हर एग्जाम्पल, हर, अ, एक विटामिन का साइंटिफिक नेम होता है। उसका विटामिन ए का नाम क्या है? रेटिनॉल। विटामिन ए का नाम है रेटिनॉल। कैसे मिलता है ये? ये इसके सोर्सेज हैं yolk, butter, milk, fish, liver, green vegetable and grains. अब विटामिन ए कहाँ स्टोर होता है, ये भी क्वेश्चन है SSC CGL का। विटामिन ए कहाँ स्टोर होता है? विटामिन ए लिवर में स्टोर होता है। ध्यान रखिएगा इस बात को, विटामिन ए लिवर में स्टोर होता है और इसकी डिफिशियंसी से नाइट ब्लाइंडनेस, रात का अंधापन। कई लोग ऐसे होते हैं जिन्हें दिन में तो बहुत सही दिखाई पड़ता है लेकिन रात में नहीं देख पाते हैं, तो वो इसी वजह से होता है। देन ज़ेरोफ्थैल्मिया भी इसकी वजह से होता है। ज़ेरोफ्थैल्मिया क्या होता है? ड्राई आइज, मतलब कि जो आपकी आंखों में आप देखो कि आगे की तरफ एक ल्यूब्रिकेंट सी है, तभी आपकी पलकें बहुत आराम से ऊपर नीचे करती हैं। अगर ये ल्यूब्रिकेशन ना हो तो बहुत प्रॉब्लम होगी, ठीक है। तो ये ल्यूब्रिकेशन ही होता है जिसकी वजह से इतनी आराम से हमारी पलकें चलती हैं। तो क्या होता है, लैक्रिमल Glands इफेक्ट हो जाती हैं ज़ेरोफ्थैल्मिया में। ये बीमारी का नाम है ज़ेरोफ्थैल्मिया, जो कि विटामिन ए की कमी से होती है। देन विटामिन डी का क्या नाम है? कैल्सीफेरॉल। ओके, कैल्सीफेरॉल। देखिए 80% vitamin D happens in skin with the help of sunlight. कहाँ बनता है ये विटामिन डी? जो है हमारी बॉडी को जितना चाहिए होता है उसका 80% मात्रा जो है वो सनलाइट की प्रेजेंट में हमारी बॉडी अपने आप बना लेती है। बॉडी में भी बेसिकली कहाँ बनता है ये? स्किन में बनता है। विटामिन डी स्किन में बनता है, ठीक। बचा हुआ 20% हमें कहाँ से मिलता है? Deep sea fishes, liver, butter, milk, eggs, green vegetable और ग्रेन्स से मिलता है। ना लिवर का मतलब यहाँ पे, आ, इंसानी लिवर नहीं है, लिवर का मतलब जो आप, आ, ये नॉनवेज में आता है ये, ठीक है। डिफिशिएंसी ऑफ विटामिन डी क्या से कौन सी बीमारी होती है? रिकेट्स। रिकेट्स को हम ओस्टियोपोरोसिस भी बोलते हैं, इसको हम कर चुके हैं। और इसमें ये भी होता है कि आपकी जो बोन्स होती हैं वो हॉलो हो जाती हैं, ठीक है। अभी देखिए ई, विटामिन ई को कहते हैं टोकोफेरॉल, इसको ब्यूटी विटामिन भी बोलते हैं। ये कहाँ बनता है? लिवर में बनता है। अभी देखिए कंफ्यूज करने के लिए SSC क्या देता है आपको, कौन सा कौन सा विटामिन इनमें से लिवर में बनता है, उसमें वो आपको विटामिन ए भी ऑप्शन देगा, लेकिन आपको याद रहना चाहिए कि विटामिन ए लिवर में बनता नहीं है, विटामिन ए लिवर में स्टोर होता है, ठीक है, और विटामिन ई लिवर में बनता है, राइट। सोर्स क्या है? ग्रीन वेजिटेबल्स एंड नट्स। इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है? Hair fall and infertility. Hair fall होता है और बांझपन होता है, यानी कि बच्चा पैदा कर, पैदा कर पाने में असमर्थता, राइट। अब आते हैं विटामिन के। इसका साइंटिफिक नाम है फाइलोक्विनोन। फाइलोक्विनोन क्या करता है ये? विटामिन के ब्लड क्लॉट में, इसका सबसे इंपॉर्टेंट काम ये सेकंड वाला, ये वाला होता है, सेकंड पॉइंट, ब्लड क्लॉट में हेल्प करता है, ठीक है। और इसका सोर्स क्या है? ग्रीन वेजिटेबल्स। ग्रीन वेजिटेबल्स से हमको ये मिलता है। कैल्शियम के जो आयंस हैं वो विटामिन के के साथ ही वर्क करते हैं। अगर विटामिन के आपकी बॉडी में कम होगा तो कैल्शियम आयंस जो होते हैं सी ए टू प्लस, इनका काम इफेक्टिवली नहीं हो पाएगा। क्लियर है? So thank you so much. हम मिलते हैं अगले लेसन में और उसमें हम जो बचे हैं हमारे विटामिन्स उनके बारे में स्टडी करेंगे, उनके सोर्सेज और उनसे कौन सी बीमारियां होती हैं। देखिए इसमें आपको याद क्या रखना है, इसमें आपको हर विटामिन का साइंटिफिक नाम, उसका सोर्स और उनका, उनसे होने वाली बीमारी सबसे इम्पॉर्टेंट है। Clear? Thank you. Hello and welcome to our lecture series on biology for SSC CGL. इस लेक्चर में हम Vitamins को कंटिन्यू करेंगे। यहाँ हम पढ़ेंगे vitamin C, then vitamin B complex. और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स क्यों कहते हैं, बाकी सारे देखिए जब जो भी अभी तक हमने Vitamins पढ़े, they were vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin K, simple थे, लेकिन ये विटामिन बी कॉम्प्लेक्स क्यों है, ठीक है, वो पढ़ेंगे। देन सोर्सेज क्या क्या हैं, कहाँ से हम वो पाते हैं और डेफिशिएंसी से क्या होता है। एक छोटा सा इंट्रोडक्शन मेरा, मेरा नाम है Aman Srivastava. I have done BTech in Electronics and Communication from IET Lucknow. I have cleared SSC CGL 2016 Pre Plus Mains. You can follow me on Unacademy और आप मुझे प्लीज़ रेट दीजिए इस लेसन के ऊपर, रिव्यू करिए इसको और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। हम शुरू करते हैं। देखिए जैसे हमने देखा हर एक विटामिन का अपना एक साइंटिफिक नेम होता है, राइट। उसी तरीके से विटामिन सी का साइंटिफिक नेम है एस्कॉर्बिक एसिड। विटामिन सी का नेम है एस्कॉर्बिक एसिड। जितनी भी खट्टी चीज़ें होती हैं, आप ध्यान रखिए, ज़्यादातर खट्टी चीज़ों में विटामिन सी ज़रूर पाया जाता है। जैसे आंवला हो गया, नींबू हो गया, ऑरेंज हो गया, संतरा जिसको कहते हैं, ठीक है।
आंवला richest source of vitamin C माना जाता है और इसी में एक और आता है आपका गुआवा, अमरूद जो होता है उसमें भी बहुत आपका विटामिन सी काफ़ी प्रचुर मात्रा में होता है। विटामिन सी सिटी जो है वो प्रतापगढ़ को बोलते हैं, विटामिन सी सिटी बोलते हैं, क्योंकि जैसे आपने नागपुर को ऑरेंज सिटी बोलते हैं क्योंकि वहाँ ऑरेंज बहुत होते हैं। इसी तरह इसको आपके प्रतापगढ़, ये उत्तर प्रदेश स्टेट में पड़ता है, प्रतापगढ़ जिला यूपी में, इसको विटामिन सी सिटी बोलते हैं। यहाँ आंवला बहुत होता है। अभी देखिए क्या होते हैं विटामिन सी के functions. Sharpness of mind, immunity, body की इम्यूनिटी मेंटेन रखता है, और जो चोट वगैरह छोटे छोटे मोटे आपके चोट लग जाती है, कट लग जाता है, तो इनको और बाकी जो सेल्स, जो सेल्स जो होते हैं बॉडी के अंदर ही जो सेल्स डैमेज होते रहते हैं उनको भी हील करता है। क्लियर? यूरिन में विटामिन सी कंटेन रहता है, एक्चुअली बॉडी से निकलता भी रहता है, अगर एक्सेस में है तो निकलता भी रहता है। और उसकी डेफिशिएंसी से, विटामिन सी की डेफिशिएंसी से क्या होता है? स्कर्वी। स्कर्वी क्या होती है, जो आपके ये मसूड़े होते हैं ना, वो उसमें लाल रंग के सूजन आ जाती है, सूज जाते हैं, लाल हो जाते हैं वो, ठीक है। या एनीमिया भी हो सकता है। एनीमिया का मतलब आपको पता है, रेड ब्लड सेल्स में कमी आ जाना, ठीक। अब देखिए हम बात आते हैं यहाँ पे कि विटामिन बी कॉम्प्लेक्स क्यों। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स इसलिए क्योंकि हर विटामिन अपने आप में एक एब्सोल्यूट होता है। विटामिन ए एक सिंगल था, बी सी सिंगल था, डी सिंगल था। एक्चुअली बी एक ग्रुप ऑफ विटामिन है। B rather than being a single vitamin, मतलब बी एक सिंगल विटामिन होने के बजाय एक ग्रुप ऑफ विटामिन है और इसमें कई विटामिन्स हैं। देखते हैं हम कौन-कौन से हैं। इसीलिए क्योंकि ये ग्रुप है, क्योंकि इसमें कई विटामिन है, इसीलिए हम इसको बी कॉम्प्लेक्स कहते हैं। अब कौन-कौन से हैं देखते हैं। सबसे पहले आता है बी वन। इसका साइंटिफिक नेम है थायामिन। साइंटिफिक नेम है थायामिन। तो सोर्स क्या है? पोर्क, ईस्ट, पल्सेस, पीस मतलब मटर, चने, मिल्क, बटर, एग, ठीक है। ईस्ट यानी कि खमीर। क्लियर? अभी देखिए इसका रिचेस्ट सोर्स क्या है। SSC आपसे ये भी पूछ लेता है कि रिचेस्ट सोर्स बताइए विटामिन बी का, तो वो है काजू, कैश्यू नट्स, काजू, राइट। विटामिन बी वन की डेफिशिएंसी से क्या होता है? बेरी बेरी। ये हम पहले भी देख चुके हैं। ये सबसे पहला विटामिन था जो डिस्कवर किया गया था। किसने किया था? कैसिमिर फंक ने, राइट। बेरी बेरी, बेरी बेरी की बेरी बेरी है, बेरी बेरी में होता क्या है अब हम ये देखते हैं। बेरी बेरी तो डिजीज़ का नाम हो गया, उसमें क्या होता है? किडनी में इन्फेक्शन, इनडाइजेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। देखिए कार्बोहाइड्रेट्स अगर इनडाइजेशन होगा तो क्या होगा, अगर कार्बोहाइड्रेट्स बॉडी में प्रॉपरली यूटिलाइज नहीं हो पाएंगे तो एक तो वीकनेस आएगी क्योंकि कार्बोहाइड्रेट आपको एनर्जी देता है, ठीक है। Then kidney infection, kidney infection बहुत ही हार्मफुल होता है क्योंकि किडनीज का इन्फेक्शन कई तरीके से हो सकता है। आपका किडनी स्टोन्स की वजह से भी हो सकता है, देन आपके विटामिन की कमी की वजह से भी हो सकता है, राइट। तो ये सारी प्रॉब्लम्स आती हैं।
विटामिन बी टू को कहते हैं राइबोफ्लेविन, साइंटिफिक नेम है इसका राइबोफ्लेविन। सोर्स सेम जो ही बी वन के सोर्सेज हैं वो बी टू के भी सोर्सेज हैं। इसकी डेफिशिएंसी से क्या होता है? एंगुलर स्टोमेटाइटिस। एंगुलर स्टोमेटाइटिस ये क्या होता है? मुंह में छाले पड़ जाते हैं इसमें और सलाइवा बहुत आता है, ठीक है। अब विटामिन बी थ्री, इसका साइंटिफिक नेम है नयासिन। नयासिन क्या होता है इसमें? सेम टू सेम सोर्सेज, खाने के सोर्सेज बी वन जैसे, एक्सेप्ट आपका एक मेज जिसको कि हम बोलते हैं भुट्टा, भुट्टे में ये विटामिन बी थ्री काफ़ी पाया जाता है। अभी क्या होता है, इसकी डेफिशिएंसी से पेलाग्रा डिजीज़ होती है, पेलाग्रा स्किन डिजीज़ होती है। इसमें क्या होता है, काले काले चकत्ते पड़ जाते हैं, गोल गोल से चकत्ते पड़ जाते हैं स्किन के ऊपर, दाग धब्बे से स्पॉट से पड़ जाते हैं काले काले पूरी स्किन के ऊपर, ठीक है, वो होता है पेलाग्रा। देन डायमेंशिया, भूलने की बीमारी, डायरिया, ठीक है, ये सारे विटामिन बी थ्री की कमी से होते हैं। Vitamin B five, pantothenic acid, देखिए इसको याद करना तो काफ़ी आसान है क्योंकि पेंट मतलब वैसे भी फाइव होता है, तो पैंटोथेनिक एसिड, ठीक है, दैट इज विटामिन बी फाइव। कहाँ से मिलता है? हनी से और फ्रूट जूस में होता है। इसकी डेफिशिएंसी से बाल जो आपके देखा होगा अक्सर सफ़ेद होने लगते हैं कुछ लोग काफ़ी जल्दी। दो रीज़न होते हैं, ऐसा नहीं है खाली विटामिन की कमी से ऐसा हो रहा है, एक्चुअल में कुछ रीज़न तो इसका जेनेटिक भी होता है, और अगर जेनेटिक प्रॉब्लम नहीं है तो फिर ये इस कमी से भी हो सकता है। विटामिन बी फाइव की कमी से भी बाल जो होते हैं वो अर्ली एज पे ही ग्रे होने लगते हैं, जैसे बीस साल, बहुत ही यंग एज पे, बीस साल, सोलह साल, अठारह साल, पच्चीस साल, इन एजेस पे ही बाल जो हैं वो ग्रे और सफ़ेद होने लगते हैं, ठीक है। Then same thing, incomplete digestion of carbohydrates, clear है। अभी देखते हैं विटामिन बी सिक्स। आप देख रहे हैं इतने सारे विटामिन हैं, इसीलिए इसको कॉम्प्लेक्स विटामिन बोला जाता है। विटामिन बी सिक्स को कहते हैं पायरिडॉक्सिन या पेरिडॉक्सिन, ठीक है। इसको जो आपके नर्वस सिस्टम, जो नर्व्स होती हैं, उनकी हेल्थ के लिए चाहिए होता है, उनको ये हेल्दी रखता है, आपकी नर्व्स को, स्किन को, और जो आपके रेड ब्लड सेल्स हैं उसको भी हेल्पफुल। देखिए विटामिन जो चाहिए होता है एक्चुअल में क्या होता है ना कि आपको कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स जो होता है वो आपको काफ़ी मात्रा में चाहिए होता है। उनकी जो क्वांटिटी होती है जिसमें वो चाहिए होते हैं वो होते हैं ग्राम्स में, ठीक है। जैसे आपको प्रोटीन एक दिन में आपको अस्सी ग्राम चाहिए, नाइन्टी ग्राम्स चाहिए या हंड्रेड ग्राम्स चाहिए, इस टाइप से रहता है, ठीक है। और कार्बोहाइड्रेट होता है आपका, आपको एक दिन में दो सौ ग्राम चाहिए, एक सौ अस्सी ग्राम चाहिए, दो सौ बीस ग्राम चाहिए, इस टाइप में होता है। लेकिन जो विटामिन्स होते हैं ये बहुत ही छोटी मात्रा में चाहिए होते हैं, जैसे कि माइक्रोग्राम्स में, ठीक है। विटामिन कभी भी ग्राम्स में नहीं, विटामिन बहुत ही छोटी मात्रा में चाहिए होते हैं, माइक्रोग्राम्स में चाहिए होते हैं, और इतनी ही छोटी मात्रा में ही ये इतने सारे काम कर देते हैं। इनकी सो आप इनकी इंपॉर्टेंस और इनकी एफिशिएंसी आप सोचिए कितनी ज़्यादा है। क्लियर?
आगे बढ़ते हैं तो रेड ब्लड सेल्स को मेंटेनेंस के लिए भी विटामिन बी सिक्स चाहिए होता है, ठीक है। सोर्स अगेन बी वन जैसा, और बी सिक्स की हेल्प से आप ड्रीम्स रिमेंबर करने में हेल्प रखता है ये, राइट। ये खाली एक फन फैक्ट के लिए था, B six helps in remembering dreams. तो इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आपको ड्रीम्स अपने रिमेंबर रखने हैं तो आप बी सिक्स और ज़्यादा खाना शुरू कर दें, बस एक साइंटिफिक फैक्ट है ये, ठीक है। नाउ डिफिशिएंसी से क्या होता है, कन्वर्जन्स इन इन्फेंट्स, जो ऐंठने लगते हैं हाथ वगैरह, जो बच्चों में कभी-कभी क्या होता है अर्ली एज पे ही हाथ पैर ऐंठने लगते हैं, वो इसकी कमी से होता है, पिरिडॉक्सिन की कमी से होता है, राइट। अब हम आते हैं vitamin B seven, biotin. Biotin से क्या होता है, हेयर लॉस होता है और रेड कलर के रैशेज आपने देखा होगा किसी किसी की आँख के आँख के जो निचला हिस्सा होता है उसमें लाल से सूजन सी होती है और लाल से रैशेज से पड़े होते हैं। या आँख हो गई, नाक के साइड्स में जो आपके ये नाक के साइड्स होते हैं, जो आपके नोस्ट्रल्स के बगल में क्या होता है रेड कलर के रैशेस से रहते हैं, वो इसकी कमी से हो जाते हैं, ठीक है। इसके सोर्सेस क्या हैं, barley, yeast, milk and broccoli. Broccoli क्या होती है, ब्रोकली आपकी फूल गोभी जैसी ही होती है, ब्रोकली आपकी कॉलीफ्लावर जैसी ही होती है, लेकिन ग्रीन होती है वो। जैसे फूल गोभी का जो फूल होता है वाइट होता है वो, ठीक है ना। ब्रोकली का क्या होता है, ब्रोकली का जो फूल होता है वो भी ग्रीन होता है। क्लियर है। अभी विटामिन बी नाइन पे आते हैं, फॉलिक एसिड, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपको ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में इसके सोर्सेज ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में मिलता है। देन जैगरी, जिसको कि हम कहते हैं गुड़, गुआवा आपका ये हो गया, एप्पल हो गया, स्पिनच हो गया, गुआवा इज अमरूद। डेफिशिएंसी से क्या होता है, एनीमिया, विमेन और इन्फेंट्स में। देखिए क्या होता है, विमेन और इन्फेंट्स जो होते हैं वो थोड़ा सा जो एनीमिया टाइप की चीज़ें होती हैं ना, थोड़ा सा ज़्यादा उनके ऊपर थोड़ा सा रहता है, थोड़ा सा, क्योंकि एक्चुअल में काउंट्स ऑलरेडी कम होते हैं इनकी बॉडी में, जो आरबीसी काउंट भी आपने देखा वो कम होते हैं, तो इनके ऊपर इन चीज़ों का फ़र्क ज़्यादा पड़ता है। और फोर्टी फोर्टी फाइव के बाद आ, हमारे इंडिया में क्या होता है, मैक्सिमम ये देखा गया है कि फोर्टी फोर्टी फाइव एजेस के बाद क्या होता है, विमेन में हीमोग्लोबिन की कमी होने लगती है या इस टाइप की डिजीज़ेस बढ़ने लगती हैं। तो इनको क्या करना चाहिए, इस टाइप की चीज़ों का कन, जो कंजम्पशन है, नेचुरल कंजम्पशन जितना बढ़ाएं उतना अच्छा है, rather than going on supplementary consumption, जैसे कि मेडिसिन्स में जान के ऊपर जाने से अच्छा होता है कि आप इन सोर्सेस को ज़्यादा से ज़्यादा जितना आप बता बता सकते हो अपने घर के अंदर ही आप इन्फॉर्म करिए। होता क्या है, एक बार बॉडी अगर इन आर्टिफिशियल सोर्सेस पे चली जाती है, देखिए नुकसान कुछ नहीं होता फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है, नुकसान कुछ नहीं होता। आज की मेडिकल science इतनी डेवलप्ड है। आ, पहले ऐसा होता था कि अगर आप एक बार आयरन का अगर आप एक कैप्सूल, आप एक इंजेक्शन लगा लो तो पूरी बॉडी में दाने निकल आते थे, ऐसा होता था आज से दस साल पंद्रह साल पहले। लेकिन आज के टाइम पे क्या है ना, ये सब चीज़ें इनके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ही कम हो चुके हैं, नेग्लिजिबल हो चुके हैं। लेकिन एक बार अगर आपकी बॉडी जो है सेकेंडरी सिस्टम पे चली जाती है, सेकेंडरी सपोर्ट पे चली जाती है, तो बॉडी का अपना जो अपना खुद का मैकेनिज्म होता है वो और स्लो होने लगता है। ठीक है, ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि मान लीजिए आपके लिए अगर हर काम कोई और करने लगे तो आपको खुद एक ग्लास ऑफ वाटर भी लाने में थोड़ा सा आलस आता है। ये सेम टू सेम चीज़ बॉडी के अंदर भी वही होती है, जैसा बाहर हम होते हैं वैसे ही हमारी बॉडी अंदर भी रहती है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व ना, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। It's a cobalt containing vitamin. Vitamin B twelve it's a cobalt containing vitamin. ये क्वेश्चन आता है SSC में, विच विटामिन कंटेन्स कोबाल्ट? का आंसर होगा विटामिन बी ट्वेल्व। इसके सोर्सेस क्या क्या हैं? एप्पल, लिवर, गुआवा, एग। ठीक है, सोयाबीन में भी ये क्वेश्चन एक्चुअली इसमें क्यों लिखा गया है नॉट प्रेजेंट इन सोयाबीन, क्योंकि SSC कई बार ये चीज़ दे चुका है और ऑप्शन ए में सोयाबीन रखता है। बच्चे कंफ्यूज होते हैं, इसलिए बच्चे सोचते हैं कि सोयाबीन बहुत न्यूट्रिशियस होता है। डेफिनेटली होता है, नो डाउट, लेकिन उसमें बी ट्वेल्व नहीं होता है। ठीक है, और इसकी डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज़ होती है? Pernicious anaemia. Pernicious anaemia. Clear है? So thank you so much. Hope ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया हो तो प्लीज़ रेट कीजिए और रिव्यू कीजिए। Thank you so much. Hello and welcome to our lecture series on biology for SSC CGL. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे एनर्जी एंड मैलन्यूट्रिशन के बारे में, यानी कि हमें कितनी एनर्जी चाहिए होती है एक दिन में, राइट? और अगर वो ना मिले तो मैलन्यूट्रिशन का मतलब होता है इम्पवरिश्ड, यानी कि जब एक प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलता है तो जो स्टेट होती है बॉडी की उसको बोलते हैं मैलन्यूट्रिश्ड। ठीक है, आपने कई बार देखा होगा बहुत ही दुबले पतले बच्चे होते हैं, बहुत ही दुबले पतले, उनके मतलब आप उनके ऊपर से ही आप उनकी बोन्स भी काउंट कर सकते हो, इतने दुबले पतले होते हैं। Actually they are malnourished, actual में वो मैलन्यूट्रिश्ड होते हैं वो। ठीक है, फिर हम देखेंगे ब्लड ग्रुप्स के बारे में। आपने सुना होगा ए, हमारा Blood Group ए है, हमारा ओ Blood Group है, ए बी Blood Group है, राइट? तो वो क्या होता है हम वो भी देखेंगे। देन उसी में एक फैक्टर होता है Antigens एंड Antibodies का, वेल, हम उनको भी देखेंगे। फिर हमारा आता है R H factor. R H factor एक प्रोटीन होता है और SSC कभी-कभी इसके ऊपर क्वेश्चन पूछ लेता है, ज़्यादा नहीं, दो तीन बार उसने क्वेश्चन पूछे हैं इसके ऊपर, तो हम इसको भी देखेंगे, राइट? शुरू करते हैं। A brief introduction about me. मेरा नाम है Aman Srivastava. I have done B Tech in electronics and communication from I E T Lucknow. I have cleared SSC CGL 2016 pre plus mains. आप मुझे Unacademy पे फॉलो करिए, जिससे कि आपको सारे लेक्चर अपडेट्स, सारे कोर्स अपडेट्स, SSC के बारे में और भी जितनी चीज़ें एडअप होंगी आपको सब पता चलता रहेगा, राइट? और आप प्लीज़ इस लेक्चर को रेट कीजिए, रिव्यू कीजिए एंड प्लीज़ शेयर करिए।
देखिए, प्रोटीन एनर्जी मालन्यूट्रिशन। एक अर्बन रेजिडेंट को एक दिन में कितनी एनर्जी चाहिए होती है? 2700 किलो कैलोरीज पर डे चाहिए होती हैं, ठीक है। उसी के काउंटर पार्ट पे एक रूरल रेजिडेंट को 2400 किलो कैलोरीज पर डे। ये वो डेटा है जो SSC एक्सेप्ट करता है, ठीक है। SSC यही डेटा एक्सेप्ट करता है आपका। देन प्रोटीन की डेफिशिएंसी से कौन सी डिजीज़ होती है? वो होती है क्वाशियरकर। प्रोटीन की डेफिशिएंसी अगर है बॉडी में तो क्वाशियरकर डिजीज़ होती है, राइट। और अगर एनर्जी की डेफिशिएंसी है तो मरास्मस डिजीज़ होती है। तो ये दो डिजीजेस होती हैं माल न्यूट्रिशन की, क्वाशियरकर एंड मरास्मस। एक होती है प्रोटीन की डेफिशिएंसी से, एक होती है एनर्जी की डेफिशिएंसी से। क्लियर है? अभी क्या होता है मरास्मस में, होता है जो शिशु होते हैं, जो ज़ीरो से एक साल तक के बच्चों को हम इन्फेंट्स कहते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, उनमें एनर्जी की डेफिशिएंसी, जब वो खाना नहीं मिल पाता है उनको पूरा, या फिर आ, मिल्क फीडिंग नहीं हो पाती है उनको प्रॉपर तरीके से, तब ये बीमारी उनमें आ जाती है मरास्मस। और देखिए, मिल्क फीडिंग अगर हो भी जाए, अगर माँ ही नहीं स्वस्थ है तो बच्चा कैसे स्वस्थ होगा, ठीक है। अगर मिल्क फीडिंग में पहले मदर के अंदर तो वो न्यूट्रिशन होने चाहिए जो कि मिल्क फीडिंग के थ्रू बच्चे में जाएंगे। इसीलिए सरकार एक, आ, सरकार के कई, आ, कार्यक्रम चलते हैं और सरकार की कई योजनाएं चलती हैं। आपने सुना होगा जच्चा स्वस्थ तो बच्चा स्वस्थ। दैट मीन्स कि अगर मदर हेल्दी है तो बच्चा भी हेल्दी होगा, ठीक है। और अगर मदर में प्रॉब्लम है, मदर को कोई भी अगर एनर्जी की डेफिशिएंसी है, तो वो चीज़ें बच्चों में भी पास ऑन हो जाती हैं, राइट। अगर लेट्स से प्रेगनेंसी के टाइम पे अगर मदर में प्रोटीन की कमी रह जाए या कोई भी ऐसा एनीमिक रह जाए मदर, ठीक है, तो क्या होता है बच्चे के साथ कई बार तो लाइफ लॉन्ग वो चीज़ जुड़ जाती है, क्योंकि बच्चा पैदा ही उस कमी को लेके हुआ है, उसको हटाना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसीलिए प्रेगनेंसी के टाइम पे बहुत ध्यान रखना चाहिए फीमेल्स का, ताकि जो वुड बी मदर्स हैं उनका, ताकि उनको न्यूट्रिशन बहुत अच्छा मिले, ताकि जो आने वाली जो जनरेशन है वो बहुत ही हेल्दी रहे। क्लियर है? आगे देखते हैं Blood Groups के बारे में। देखिए, Blood Groups किसने डिस्कवर करे थे, इनका नाम था कार्ल लैंडस्टीनर। कार्ल लैंडस्टीनर 1902, 1902 में इन्होंने ये Blood Groups डिस्कवर करे थे, ठीक है। सबसे पहला सिस्टम जो दिया गया था A B and O system. A B system नहीं, देखिए A, A blood group, B blood group and O blood group, A B O system बोलते हैं हम इसको। ये सबसे पहले दिया गया था, फिर ये बाद में आया, ए बी Blood Group बहुत बाद में आया। क्लियर? नाउ Blood Group में दो तरह के, देखिए ब्लड के दो तरह के प्रोटीन होते हैं। क्या होते हैं वो दो तरह के protein? Antigen and antibody, antibodies. Antigen और Antibodies. एंटीजन क्या करते हैं? ये सरफेस पे होते हैं, ये आरबीसीज के सरफेस पे होते हैं। Antibodies क्या करते हैं? ये डिजीजेस के अगेंस्ट फाइट करते हैं और ये प्लाज्मा में पाए जाते हैं। ये।
प्लाज्मा में पाए जाते हैं। क्लियर है? एंटीजन आरबीसी की सरफेस पे, Antibodies प्लाज्मा पे। नाउ देखिए, रिएक्शन, एंटीजन और Antibodies के रिएक्शन पे ही Blood Group बनता है। एक बहुत अच्छी बात है कि Blood Groups डिसाइड कैसे होते हैं, एंटीजन और एंटीबॉडी के रिएक्शन पे। देखते हैं कौन-कौन से होते हैं। देखिए, red blood cell type A, जो ए Blood Group होता है, देखिए आप हमेशा ध्यान रखिए जो Blood Group होगा सेम उसका एंटीजन होगा और उसका ऑपोजिट एंटीबॉडी होगा। अगर ए Blood Group है तो उसमें ए एंटीजन होगा और बी एंटीबॉडी होगा। ये ध्यान रखिए कि जो Blood Group होता है उसमें सेम एंटीजन होता है और ऑपोजिट Blood Group होता है। याद रखिएगा, ये SSC पूछता है इस चीज़ को। सिमिलरली बी अगर Blood Group है तो आप बिना देखे आप एक बार सोचिए कि इसका मतलब इसमें कौन सा एंटीजन होगा, बी एंटीजन होगा, कौन सा एंटीबॉडी होगा, क्योंकि एंटीबॉडी Blood Group का ऑपोजिट होता है तो क्योंकि Blood Group बी है तो एंटीबॉडी कौन सा होगा, ए। क्लियर है? इसी तरीके से अगर Blood Group ए बी है तो एंटीजन कौन से होंगे, सेम होते हैं, तो इसलिए एंटीजन ए और बी दोनों ही हुए। लेकिन अब ए बी का ऑपोजिट तो नहीं होता है कुछ भी, तो इसमें Antibodies नहीं होते हैं। ये बहुत ध्यान रखना है इस बात का कि ए बी Blood Group में Antibodies नहीं होते हैं। इसीलिए इसी का ये रीज़न है जो ए बी Blood Group होता है वो यूनिवर्सल एक्सेप्टर होता है। जिस भी Blood Group में ए बी अगर नहीं होगा, Antibodies जैसे नहीं, कोई भी एंटीबॉडी नहीं है हमारे पास तो कोई भी आ जाए फ़र्क नहीं पड़ता, इसीलिए ए बी को यूनिवर्सल एक्सेप्टर बोलते हैं। क्लियर है? अभी बात आती है Blood Group ओ की। ओ क्या होता है? ओ में अब देखिए, ओ हमें हमने क्या बात करी थी कि जो Blood Group होता है उसी का सेम एंटीजन होता है। अब हमें ये भी पता है एंटीजन सिर्फ ए और बी होते हैं, तो फिर इसीलिए ओ में कोई भी एंटीजन नहीं होता है, क्योंकि ओ से रिलेटेड कोई भी एंटीजन नहीं है। और Antibodies दोनों ही होते हैं Blood Group ओ में, एंटीजन ए भी हो, एंटीबॉडी ए भी, एंटीबॉडी बी भी। ठीक है, तो याद रखने के लिए हमें क्या करना है, जो सा Blood Group सेम सा एंटीजन और उसका ऑपोजिट सा एंटीबॉडी। क्लियर? अभी देखिए आर एच फैक्टर का फुल फॉर्म होता है रेसिस फैक्टर। रेसिस फैक्टर, और ये क्या होता है, ये प्रोटीन होता है। अगर आर एच फैक्टर है तो हम कहते हैं आर एच प्लस, नहीं है तो आर एच माइनस। क्लियर? इस बारे में हम बात कर चुके हैं कि एंटीजन ही वो होता है जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है Blood Group डिसाइड करने के। क्लियर है? जो सा एंटीजन वो सा Blood Group. क्लियर? आपको ये भी ध्यान रखना है ए बी Blood Group वाले यूनिवर्सल रिसीवर होते हैं। ए बी Blood Group जिनका होता है वो किसी से भी ब्लड रिसीव कर सकते हैं, और जो ओ, जो ओ Blood Group वाले होते हैं वो किसी को भी ब्लड दे सकते हैं। They are universal donor. Clear है ये बात? So thank you so much. आप प्लीज़ इस लेक्चर को रेट कीजिए, रिव्यू कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you so much.